Hello everyone, welcome to Magnet Brains. और आप लोगों का यहाँ पे मिनी जानकारी में और स्वागत है। तो बच्चों, मिनी जानकारी में आज एक मैं नए टॉपिक के साथ आया हूं। मेरे बैक साइड में आपको ये टॉपिक दिख रहा है और ज्यादातर आप लोगों को इसमें डाउट रहता है। आप लोगों के कहने पे मैं ये टॉपिक को बता रहा हूं सिर्फ पांच मिनट के अंदर। तो टॉपिक क्या है? टॉपिक है कि सर कन्वर्जन कैसे करते हैं। हमें स्केल तो याद हो जाता है, स्केल हम याद कर लेते हैं, लेकिन हमारे साथ प्रॉब्लम आती है कि हम यूनिट्स का कन्वर्जन कैसे करें, हम मीटर को सेंटीमीटर में कैसे चेंज करें, हम सेंटीमीटर को मीटर में कैसे चेंज करें, हम लीटर्स से मिलीलीटर्स में कैसे चेंज करें, सर हम किसी केजी वाली चीज को ग्राम में कैसे चेंज करें, किसी ग्राम वाली चीज को केजी में कैसे चेंज करें। तो बच्चों ये सारी चीजें अब फाइनली मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो मैं एक ब्लैंक शीट ले लेता हूं सिर्फ आपको ये चीज समझाने के लिए। ध्यान दीजिएगा, इस ब्लैंक शीट पे अगर मैं ये लिख दूं कि भाई मुझे स्केल याद है, Abhishek Sir मुझे स्केल पता है कि वन केजी बराबर होता है एक हजार ग्राम के, ठीक है। तो स्केल तो आप लोगों को याद करना पड़ेगा बच्चों। अब आपको अगर उन्होंने दे दिया कि बताइए पांच केजी कितने के बराबर होगा, तो बात को समझना, तुम्हें एक छोटी सी चीज दिमाग में रखनी है जब भी कन्वर्जन करना है, तुम्हें किसमें बदलना है। तुम कह रहे हो सर मुझे कन्वर्ट करना है ग्राम के अंदर, तो जब तुम्हें चीज को ग्राम के अंदर कन्वर्ट करना है तो जिस चीज के अंदर कन्वर्ट करना है वो हमेशा चीज ऊपर रहती है। तो तुम्हें जो स्केल दिया है ना, उस स्केल में देखो तुम्हें ग्राम में चीज को कन्वर्ट करना है, इस चीज को हमेशा ऊपर रखना। देखो मैंने एक हजार ग्राम को ऊपर रखा, ठीक है, और किसको हटाना है, तुम्हें केजी को हटाना है, तो वन केजी और इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया फाइव केजी के साथ। तो देखो दो यूनिट केजी से केजी कट गया और तुम्हारी वैल्यू चेंज हो गई ग्राम के अंदर। क्या करें सर, फाइव को थाउजेंड के साथ मल्टीप्लाई कर दो तो यहां पे आ जाएगा तुम्हारा पांच हजार ग्राम। तो इतना आसान है, तुम्हें जिस भी यूनिट में चीज को कन्वर्ट करना है स्केल में वो चीज देखो। मैं एक एग्जाम्पल और लेता हूं। मानो कि तुम्हें दिया है कि तुम्हें स्केल पता है कि भाई एक मीटर में, वन मीटर में अगर सर हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, मुझे स्केल पता है, बट उन्होंने मुझे बोला कि बताइए पांच हजार सेंटीमीटर कितने मीटर के बराबर होंगे। किसमें कन्वर्ट करना है, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है, तो जिसमें कन्वर्ट करना है स्केल में से वो यूनिट मीटर हमेशा ऊपर रहेगी, तो वन मीटर, और जिसको हटाना है सेंटीमीटर को हटाना है स्केल में वो चीज हमेशा डिनोमिनेटर में रहेगी, ठीक है। अब जिसको कन्वर्ट करना है वो हमेशा मल्टीप्लाई होगा, तो ये हो गया तुम्हारा पांच हजार सेंटीमीटर। देखो यूनिट सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया और तुम्हारा आंसर मीटर में आ जाएगा, ठीक है। बस तुम्हें क्या करना है, तुम्हें सॉल्व करना है, दो जीरो दो जीरो से यहां से कट गया और तुम्हारा आंसर आ गया पचास मीटर।
तो इस तरीके का क्वेश्चन अगर अब तुम्हें कन्वर्जन करने के लिए कोई चीज आती है तो तुम कर लोगे। देखो मैंने केजी से ग्राम, मीटर से सेंटीमीटर, एक मैं और आप लोगों को इस मिनी जानकारी में चीज समझा देता हूं। मानो कि तुम्हें एक लीटर का स्केल पता है कि सर एक लीटर में एक हजार मिलीलीटर होते हैं, तो सर हमें अगर 5.5 लीटर को कन्वर्ट करना है मिलीलीटर के अंदर, तो जिसमें कन्वर्ट करना है वो चीज हमेशा ऊपर होगी स्केल से। तो देखो 1000 मिलीलीटर मैंने ऊपर लिख दिया और जिसको हटाना है वो हमें हटाना है वन लीटर को, तो वन एल को नीचे रख दिया। इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो 5.5 को, तो ये मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं 5.5 लीटर को, लीटर से लीटर कट गया और 5.5 मल्टीप्लाई हो जाएगा 1000 मिलीलीटर। तो देखो कितना आसान हो गया, चीज मिलीलीटर में चेंज हो गई। हजार इंटू फाइव पॉइंट फाइव होता है पांच सौ, पांच सौ पचास, ठीक है। तो पांच हजार पांच सौ टोटल मिलीलीटर्स आपका आंसर आएगा। तो इतना आसान है मिलीलीटर्स, मीटर, ग्राम चीजों का कन्वर्जन करना, ठीक है बच्चों। तो मुझे लगता है आप लोगों को ये मिनी जानकारी से ये चीज समझ आ गई होगी कि कन्वर्जन कैसे किया जाता है। होप आप लोग हमारे साथ ऐसे ही बने रहेंगे, ठीक है। आपका प्यार बनाए रखिए और मिनी जानकारी के लिए हमारी इस सीरीज को वॉच करते रहो। मैं आता हूं और नए टॉपिक्स के साथ। तो बच्चों तब तक अपना ध्यान रखो, बाय एंड टेक केयर।